जय गुरुजी, जय भोलेनाथ की। आज हम बात करेंगे जब आपकी बुद्धि बाँध दी जाती है, जब आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास होता है तो क्या संकेत अनुभव होते हैं? आपने कहीं ना कहीं देखा होगा या स्वयं भी अनुभव किया होगा, कोई व्यक्ति तरक्की कर रहा हो, सब कुछ ठीक चल रहा होता है, तो उसके बच्चे भी पढ़ाई लिखाई में ठीक होते हैं, अपने कार्य में ठीक चल रहे होते हैं, परिवार में प्रेम भी होता है, अचानक से उनमें बदलाव आना शुरू हो जाता है, परिवार में मनमुटाव, लड़ाई झगड़े होना शुरू हो जाते हैं, परिवार के मुखिया में क्रोध आना शुरू हो जाता है, व्यापार, नौकरी आदि में तरक्की रुक जाती है। अड़चने आना शुरू हो जाती हैं, पूजा पाठ में मन लगना कम हो जाता है, मन पूजा पाठ से उखड़ने लगता है तो समझ जाना चाहिए कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है, समझ जाना चाहिए कि घर में नकारात्मक शक्ति का प्रवेश हो चुका है। कभी कोई व्यक्ति तरक्की कर रहा होता है तो उसकी तरक्की से जलकर या दुश्मनी के कारण कुछ लोग दूसरे व्यक्ति पर या उसके परिवार के किसी सदस्य पर कुछ तंत्र आदि करवा देते हैं, उसके पीछे नकारात्मक शक्ति लगा देते हैं, उसकी बुद्धि को बाँध देते हैं। या कोई व्यक्ति कहीं जा रहा हो तो उसका पैर अनजाने में किसी चौराहे आदि पर, कभी आपने देखा होगा कि कुछ लोग तंत्र क्रिया चौराहे आदि पर कर देते हैं, किसी का उतारा करके कुछ सामान रख देते हैं, तो उस सामान पर पैर पड़ने से कुछ नकारात्मक शक्तियां जिस व्यक्ति का पैर पड़ा हो उससे चिपट जाती हैं और उसके साथ उसके घर आ जाती हैं। तो क्या होता है, जैसे सकारात्मक शक्तियां जैसे भगवान दिखाई नहीं देते, ऐसे ही ये नकारात्मक शक्तियां दिखाई नहीं देती। जब वे नकारात्मक शक्तियां आपकी बुद्धि को बांध देती हैं या आपके परिवार के किसी सदस्य की बुद्धि पर बैठ जाती हैं, तो पहले ये आपका मन पूजा पाठ से कम करना शुरू कर देती हैं। उनका निरंतर प्रयास रहता है कि ये व्यक्ति ज्यादा पूजा पाठ ना करे। वो शक्ति नहीं चाहती कि उस घर में ज्यादा पूजा पाठ, हवन, मंत्र जाप आदि हो, क्योंकि अगर उस व्यक्ति में, उस घर में सकारात्मक शक्तियों की ऊर्जा बढ़ जाएगी तो उन्हें उस शरीर से या उस घर से भी जाना पड़ सकता है जहां वो हर चीज का आनंद लेती हैं, उस व्यक्ति के शरीर से अपनी अतृप्त इच्छाओं की पूर्ति करती है। जिस भी व्यक्ति की बुद्धि बांध दी जाती है या परिवार के जिस भी सदस्य की बुद्धि बांध दी जाती है तो इसका संकेत मिलना शुरू हो जाता है। ये शक्तियां अपने होने का एहसास कराने लगती हैं, जिसे हम अनजाने में अज्ञानतावश समझ नहीं पाते। जिस भी पारिवारिक सदस्य की बुद्धि, चाहे वो घर का मुखिया हो, चाहे बेटा हो, भाई हो, तो उनमें बदलाव आने शुरू हो जाते हैं। और पहला लक्षण तो ये होता है कि उनमें गुस्सा बहुत आना शुरू हो जाता है। छोटी छोटी बात पर गुस्सा आने लगता है, स्वभाव चिड़चिड़ा हो जाता है, ये सामान यहाँ क्यों रखा है या खाने में इतना समय क्यों लग रहा है, साधारण बात का भी बतंगड़ बना देते हैं। वो शक्तियां उस व्यक्ति को गलत चीजों में डाल देती हैं, जुए की तरफ डाल देती हैं या तामसिक चीजों, मांस मदिरा की तरफ उनकी रुचि ज्यादा बढ़ा देती हैं। वो शक्तियां उस व्यक्ति में बैठकर अपनी भोग विलास की अतृप्त इच्छा पूर्ति हेतु पर स्त्री की तरफ उसकी रुचि बढ़ा देती हैं।
पर वो व्यक्ति समझ नहीं पाता कि अचानक किस वजह से या किसी बुरी आत्मा की वजह से मुझे ऐसे शौक लग गए। तो जैसे जैसे वो नकारात्मक शक्तियां उसकी बुद्धि पर बैठकर उसका दिमाग घुमाती रहती हैं और वो वैसा ही करता चला जाता है। कोई पारिवारिक सदस्य या मित्र या पत्नी समझाना भी चाहे तो वो समझ नहीं पाता, उसे सही लगेगा ही नहीं और समझना भी नहीं चाहेगा। तो इन नकारात्मक शक्तियों का निरंतर प्रयास रहता है, वो इसके लिए पारिवारिक सदस्यों के बीच में झगड़े डाल देती हैं। ये बुरी शक्तियां परिवार के किसी भी सदस्य के शरीर में जाकर, कभी स्त्री के, कभी भाई के, कभी किसी के भी शरीर में जाकर एक दूसरे पर टोंट करवा देती हैं। व्यक्ति में नशा करने की कैपेसिटी बढ़ जाती है, शरीर को नशे आदि से खराब कर देती हैं या शरीर में ऐसे रोग उत्पन्न कर देती हैं कि जांच करवाने पर सब स्वास्थ्य रिपोर्टें ठीक होती हैं, पर रोग समझ नहीं आता। नींद में आप सो रहे हो तो आपको ऐसा लगेगा कि कोई आपके ऊपर वजन रखा है या आपको कोई दबा रहा है या गले पर दबाव पड़ रहा है। कई बार आपको बेवजह डर लगना शुरू हो जाएगा या ऐसा लगेगा आपके आसपास या पीछे कोई खड़ा है या अक्सर डरावने सपने आने शुरू हो जाते हैं। ये नकारात्मक शक्तियां आपके कार्य व्यवसाय को भी बांध देती हैं, आपकी तरक्की, आपकी सफलता में रुकावटें पड़नी शुरू हो जाती हैं। कई बार आप कर्जों में डूबते चले जाते हैं। तो जब ऐसे हालात नजर आने लगे तो आपको समझना पड़ेगा कि मैं क्यों गलत रास्ते पर जा रहा हूँ, क्यों मुझे ये तामसिक चीजें, जुए, शराब आदि अच्छे लग रहे हैं, मुझे ज्यादा क्रोध क्यों आता है, मेरे में क्यों चिड़चिड़ापन होता जा रहा है, कौन सी शक्ति मुझसे ऐसा करवाती है। तो सावधान होकर विवेक से कार्य करें और अपने गुरु या किसी विद्वान से सलाह लें। जब आपके घर में पूजा पाठ नहीं होती तो सकारात्मक शक्तियां कहां से आएंगी, और जब वहां पर सकारात्मक शक्तियां नहीं आएंगी तो नकारात्मक शक्तियां वहां से कैसे दूर होंगी। अब आपको करना क्या है, आप निरंतर पूजा पाठ, मंत्र जाप करें, क्रोध ना करें। जैसे जैसे आप पूजा पाठ बढ़ाएंगे, हनुमान चालीसा, सुंदरकांड का पाठ करेंगे, तामसिक चीजों से दूर होने लगेंगे, सात्विक जीवन बिताना शुरू करेंगे, निरंतर हवन आदि घर में करेंगे, शंख आदि बजाएंगे तो शंख की आवाज से नकारात्मक शक्तियां दूर भागती हैं। आप एक बार शंख बजाएंगे लेकिन उन नकारात्मक शक्तियों के कानों में बार बार बजेगी। धार्मिक अनुष्ठान करते रहने से ये शक्तियां आपके घर में प्रवेश नहीं कर पाएंगी, होंगी तो दूर भाग जाएंगी। आपके अंदर, आपके घर में सकारात्मक शक्तियों का वास होने लगेगा, प्रभु की कृपा होने लगेगी। प्रभु की कृपा भी तब होती है जब आप अपना आचरण, अपना मन, अपने विचारों को शुद्ध रखते हैं। अपने कर्म पवित्र रखना बहुत जरूरी है। ऐसे में आप बहुत जल्दी इन नकारात्मक शक्तियों से छुटकारा पा सकते हैं। जानकारी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ का जयकारा लगाइए। आज बस इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय गुरुजी, जय भोलेनाथ की।